NCRT द्वारा स्कूलों के पाठिक्रमों में इंडिया को भारत की जाने की सिफारिश कुले कर हुई कमिटी बैठिकों के बाद अटकलों का दौर तेज हो गया है। इंडिया रेपोर्टों पर NCRT ने कहा नई पाठिक्रम और पाठिक्रमों का विगास प्रक्रिया में है और उस उद्देश के लिए NCRT द्वारा डोमेन विशेशक्यों के विभिन पाठिचर्यार शेत्र समुहों को अरिसूचित किया जा रहा है। इसलिए सम्बन्धत मुद्दों पर विडिया में चल रही खबरों पर टिपड़ी करना चल्दवाजी होगी। इसके बाद जहां कि इन्रे सरकार इस सिपारिश का स्वागत कर रही है। वहीं दूसरी तरफ विपक्ष इस सिपारिश पर सवाल खड़े कर रहा है। आइए सुनते हैं किसने क्या कहा। प्रिक ही एक राजनेतिक निर्णे है। क्योंकि इस देश के लगवक सभी प्रमूक राजनेतिक दल जो देश भक्त है। एक साथ आकर एक इंडिया गड़बंतन बनाया। तब से इंडिया नाम से नफरत करने लगे हैं यह लोग। यह तो कल तक इंडिया का नाम से डंका बज रहा था पुरे विश्वम में। सभी योजने इंडिया नाम से चल रही थी। तब भारत की याद नहीं आ गई। लेकिन जब से हमने इंडिया गड़बंदन बनाया तो उनको इंडिया से घुना होने लगी। हमारे सम्विधान में भारत और इंडिया दोनों यूज किया जाता है और दोनों ही यूज किया जाना चाहिए। हमारे सम्विधान इसकी परमिशन देता है पर मैं आपको यहीं बता रही हूं कि क्यों इंडिया शर्थ से प्रधान मंत्री मोधी को अचानक इतनी दिक्कत हो रही है यह उनका डर साप दर्शाता है और कुछ नहीं। आप लोग अपनी तरफ से कोई इसके रिकमेंड करेंगे कि ऐसा किया जा जो रिकमेंडेशन उससे अलग है अभी एक बार सारी रेकमेंडेशन सारवजनिक होने दीजिए तभी इसका जवाब देना उचित होगा। मेरी तो समझ में नहीं आ रहा है इतिहास में के तत्यों के साथ खिलवार कर रहे हैं आज मैंने डीटेल बढ़ पढ़ा चेयर्मन साहब का वो कह रहे हैं फलाने को फलाने पढ़ाएंगे फलाने को चिलाने पढ़ाएंगे इसका मतलब है कि counterfactual imagination पर history लिखी जाएगी तत्य दिख रहे हैं historical reaction दिखा रहे हैं अगर उस गटमंदर ने अपना नाम भारत कर लिया फिर क्या करें कोई नया नाम आर्यावर्त जंबो दूइप वगेरा वगेरा एक गांभीर होनी चाहिए उस गंभीरता का उसी मानदारी का घोरा भाव है और इसलिए कोई भी चीज सुरक बिपक से हमेशा जब भी positive काम होता है तो उसमें कुछ न कुछ अडंगे लगाते रहता है वो कोई दिक्कत की बात ने है इसलिए वो हमेशा नीचे को जा रहे हैं